हलो गाईज पैलकूम टो देजी में देनीज तो गाईज आज हम बात करेंगे कैप्टर मावल की पावर को लेकर उनके रोल को लेकर जो कि एविंजर इंफिटी वार के बाद एविंजर 4 में वोस्ट इंफिटी वार में एक छोटा सा पोस्ट क्रेटिसिंग कितना थैनोस की पावर क्या है वो कैसी दिखती है यह सब रिवल डूने वाला है कल जो कि आपकी आपकों के सामने आने वाला है और आप सभी जानतों के वो पूरे यूनिवर्स को बैलन्स कर दे बट ऐसा नहीं है केविन फैगी ने बोला है कि थैनोस ने सबसे बड़ी गलती कर क्योंकि उसने एक पूरे यूनिवर्स को बैलन्स नहीं करा उसने एक पूरे यूनिवर्स को एक तरफ कर दिया है यानि कि एक तरफ ब्लैंक एक तरफ पावरी पावर यानि कि वो थैनोस के बारे में बात कर रहे है थैनोस के पास इतनी सारी पावर आ चुकी है जैसे कि एक तरीके से कुछ तो मर भी चुके हैं कुछ जिंदा भी है उनके पास कोई option नहीं है कि वो क्या करें ये सब आंसर तो मैं Avenger 4 में देखके पैदा चलेगा पर केविन फागी ने बोला है कि ये सारे Avengers Thanos के सामने अकेले पड़ चुके हैं एक अंदेरी की तौर पर वो एक ऐसे Avenger 4 में इंफिटी कॉटलेंड, आर्मर, सारी इंफिटी स्टोन्स और देन उसके पास एक अपना खुद का वैपन होगा जो कि एक तरह पूरी पावर को कर देता है पर ये यूनिवर्स में इसे बैलेंस करने के लिए Captain Marvel आएगी Avenger 4 में जो की तैल का मचा देगी तो Captain Marvel versus Thanos ये ये आर्टिकल काफी कमाल का दा, तो देखते के Avenger 4 में क्या होता गाइस आज की लिए बसेत नहीं, अगर आपको ये वीडिव पसंद आए तो प्लिए लाइक कमें शेयर करो जो अन दिस वीडिव को नहीं देख रहो, या दोस्त पर Captain Marvel इस के हाथ मारो ये पैर मारो, सब्सक